सो फाइनली दोस्तों आप लोगों को देखो dharmaj crop guard ने अपने क्वार्टर फोर के जो नंबर वो डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं अभी इसके क्वार्टर फोर के नंबर और उसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कल के दिन स्टॉक के ऊपर कैसा देखने को मिलेगा, तो चलिए देखते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर देखोगे भी ऑडिटेड रिजल्ट्स दिए गए हैं, all figure in rupees million में दे रखा, करोड़ में कन्वर्ट करेंगे यहाँ पर क्वार्टर एंडेड और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम क्या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार जो टोटल इनकम हमें देखने को मिल रही है वो है लगभग ग्यारह सौ बासठ मिलियन, करोड़ में कन्वर्ट करें तो एक सौ इकसठ सॉरी एक सौ सोलह करोड़ और तेईस लाख है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में थी लगभग एक सौ तेईस करोड़, वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में इकहत्तर करोड़। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनकम में जंप है, but quarter on quarter basis पर आप कंपेयर करोगे तो एक सौ तेईस करोड़ से इनकम टूट कर एक सौ सोलह करोड़ पर हुई है। ठीक, उसके बाद देखोगे इसके एक्सपेंस यानी जो खर्चे किए गए हैं भाई, तो अब की बार खर्चे कैसे हुए हैं एक सौ इक्कीस करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ चौदह करोड़ थे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सत्तर करोड़। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर एक्सपेंस में आप लोग देखोगे जंप आया है भाई, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी एक्सपेंस में जंप है, बट अब की बार जो रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से कम है भाई, तो मतलब कंपनी ने लॉस किया है। कितना लॉस है चलिए देख लेते भी। नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड अगर बात करें तो अब की बार जो लॉस होते हुए नजर आया है ना वो देख सकते हो लगभग तैंतीस मिलियन यानी कि तीन करोड़ अड़तीस लाख। प्रीवियस में सात करोड़ बहत्तर लाख का प्रॉफिट था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक करोड़ चौबीस लाख का प्रॉफिट था, यानी कि कंपनी आई है अभी क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लॉस में, ठीक है, जबकि प्रीवियस में तो प्रॉफिट था लेकिन वहाँ से आपके बार लॉस में आई है। और अर्निंग पर शेयर देखोगे भी एक रुपये माइनस में गया, जबकि प्रीवियस में दो रुपये उनतीस पैसे था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पैंतालीस पैसे। तो कल के दिन देखो भी जिस प्रकार से कंपनी लॉस में आई है ना उस हिसाब से अगर देखें तो कल के दिन स्टॉक के ऊपर दबाव आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पर कैश फ्लो स्टेटमेंट्स वीडियो को पॉज करके देख लेना, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये टोटल एसेट्स वगैरह आप लोग देखोगे तो प्रीवियस के मुकाबले जो टोटल एसेट्स है वो आप लोगों देखो इंक्रीज होते हुए नजर आई है भाई। और बोरोइंग की बात करें कंपनी के ऊपर, यानी जो डेट है वो हमें प्रीवियस के मुकाबले यहाँ पर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में इंक्रीज होते हुए नजर आए। तो कंपनी के ऊपर डेट भी इंक्रीज हुआ है, कंपनी का जो प्रॉफिट अगर देखा जाए तो वो भी लॉस में आते हुए नजर आए कंपनी प्रीवियस के मुकाबले, ठीक है। और अब की बार तो लॉस में आई है ना कंपनी, तो इसका नेगेटिव असर हमें स्टॉक के ऊपर देखने को मिल सकता है। और बाकी जो ये नोट्स हैं ना भाई, इन्हें आप लोग वीडियो को पॉज कर डिटेल में पढ़ लेना। Thank you for watching the video.